बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Gohar Publishers. This is Hamna Bint Shahzad. Our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. Dear teachers and dear students, आज के इस वीडियो लेसन में हम देखेंगे Gohar Urdu Qaida नर्सरी जमात के लिए का एक नया हर्फ, और हर्फ हमारे पास है लाम। यहाँ पर हम लाम की बड़ी शक्ल, लाम की छोटी शक्ल, लाम का तारुफ, पहचान और इसकी लिखाई के साथ साथ अल्फाज साजी भी देखेंगे। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये लाम की बड़ी शक्ल है और बाएं जानिब लाम की छोटी शक्ल हमें नज़र आ रही है। लाम ल, लाम की आवाज़ है ल, लाम ल लुमड़ी, लाम ल लट्टू, लाम ल लाल बेग, लाम ल लहसुन, लाम ल लीमू। अब हम लाम की लिखाई देखेंगे। जी, लाम की लिखाई बहुत आसान है। आप इसको अब हम एक दफ़ा लिख के देखते हैं। बहुत आसान, लाम, बिल्कुल लाम। अब एक दफ़ा आप लोग लिखेंगे। जी, लिख के देखिए, उंगली की मदद से हवा में, बिल्कुल इसी तरीके से। अब हम फिर इसको लिख के देखते हैं, लाम। जी, अब हम चलते हैं हम अपने किताब के सफ़े की जानिब। जी, सफ़ा हमें सिखा रहा है लिखाई। लाम लट्टू, लाम लाल बेग, लाम लूमड़ी, और ये है लाम, लाम, लाइन से नीचे लेके जाना है, लाम। ये थोड़ा सा ख़राब लिखा गया है, आपने इसको लाइन से नीचे लेके जाना है, लाम। इसी तरीके से अब लाम की शक्ल देखते हैं। एक शक्ल लाम, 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 छोटी शक्ल, लाम, छोटी शक्ल। अब हम देखेंगे लाम की अल्फाज साजी। ल आ, ल आ। जब लाम को अलिफ के साथ मिलाते हैं तो ये अपनी शक्ल तब्दील करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ल, यानी कि आप देख सकते हैं कि ये वाला हमारे पास शक्ल आ रही है ला, ठीक है, ला ल क्या बन गया, ये हमारे पास बन गया लाल। इसी तरीके से जब हम ये वाली शक्ल को देखेंगे तो हम कैसे देखेंगे, हम देखेंगे लाम ल, वाव की आवाज़, यानी कि ल, ओ ल, ओ, क्या बना हमारे पास? लो। अब अगर इसी तरीके से इसकी अल्फाज सादी देखें, लो और ग, क्या बन गया? हमारे पास लफ्ज़ बन गया लोग। अब आप देख सकते हो कि हमने दोनों तरीके से लाम की अल्फाज साजी देख ली, अलिफ के साथ भी देख ली और हमने देख ली वाव के साथ भी। अब चलते हैं हम अपने अगले सफ़े पे, यानी कि पाकिस्तानी लिबास। जी, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं हमारे पास पाकिस्तानी लिबास है। जी, जब हम पाकिस्तानी की लिबास के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले पाकिस्तान हमारा प्यारा मुल्क है। हम इस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क से प्यार करते हैं और ये मुल्क हमारी पहचान है। पाकिस्तान के चार सूबे हैं, पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान। अब पाकिस्तान का जो कौमी लिबास है वो शलवार कमीज़ है, लेकिन पाकिस्तान के हर सूबे का एक अपना लिबास भी है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि पंजाब के लोग धोती कुर्ता भी पहनते थे, अभी भी कहीं कहीं पहना जाता है, लेकिन अब ज़्यादातर लोग शलवार कमीज़ ही पहनते हैं, सर पर पगड़ी बांधी जाती है। सिंध की आप तस्वीर में देख सकते हैं, सिंध में लोग शलवार कमीज़ के साथ सिंधी टोपी पहनते हैं और अजरक भी पहनते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जैसे कि ये पठान आपको नज़र आ रहे हैं, शलवार कमीज़ के साथ वास्कट पहनी जाती है। कुछ इलाकों में लोग पगड़ी भी बांधते हैं। औरतों का जो ड्रेस है वो फ्रॉक और शलवार है। अब इसी तरीके से हम चलते हैं बलूची। जब हम बलोची की बात करते हैं तो बलोचिस्तान में भी शलवार कमीज़ पहनी जाती है और साथ भारी पगड़ी पहनी जाती है। शलवार कमीज़ के साथ औरतें सर पर खुले और बड़े दुपट्टे भी लेती हैं। ये तो हमारे चार सूबे थे। इसी तरीके से कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के इलाके भी जो हैं वो पाकिस्तान का हिस्सा हैं। तो इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि कश्मीरी और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के हमें लिबास भी नज़र आ रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के लोग भी शलवार कमीज़ पहनते हैं। औरतें शलवार कमीज़ के साथ अपने सर को ढांप के रखती हैं। आप देख सकते हैं सर पे टोपी के साथ बड़ा दुपट्टा उन्होंने लिया हुआ है और वहाँ पर उन्होंने सर को चादर से बांधकर कवर किया हुआ है। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो लेसन पसंद आया होगा। एक नए वीडियो लेसन के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।